हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में बात करेंगे ब्लड सर्कुलेशन को कैसे बढ़ाएँ। जब सर्दियाँ आ जाती हैं तो बहुत से लोगों को ब्लड सर्कुलेशन कम होने लगता है, उनको खून के थक्के जमने जैसी बीमारी हो जाती है और हाथ पैर जैसे सुन्न होने लगते हैं और हार्ट जैसी बड़ी बीमारियों का सामना करना पड़ सकता है। इसीलिए ब्लड सर्कुलेशन को सही बनाए रखने के लिए सर्दियों में ये बहुत ही अच्छी सी टिप्स है। यदि आप दवा नहीं खाना चाहते हैं तो आप घर पर ही कुछ इस तरीके की जो छोटे छोटी टिप्स होती हैं, आप घर के ही सामान से यदि कुछ ऐसे उपाय करें जिससे कि आपके शरीर में जो ब्लड सर्कुलेशन है वो सही बना रहे, ताकि खून के थक्के ना जमे और आपको किसी बड़ी बीमारी का सामना नहीं करना पड़े। क्योंकि बहुत से लोगों को देखा होगा हाथों में झुंझुनापन आ जाना, अचानक से पैरों का सुन्न हो जाना, यह सब ब्लड सर्कुलेशन के कारण कारण ही होता है। जब ब्लड सर्कुलेशन रुक जाता है ना, तो इस तरीके का सुन्नपन देखने को मिलता है। तो इसके लिए बहुत से ऐसे फूड्स भी बताए गए हैं कि आप यदि खाएंगे तो उससे आपका ब्लड सर्कुलेशन सही बना रहेगा। पर मैं आपको एक बहुत अच्छी सी टिप्स बता रही हूँ जिससे कि आप अपने शरीर की, अपनी बॉडी का जो ब्लड सर्कुलेशन है वो आसानी से बढ़ा सकते हैं और सही रख सकते हैं। पैर के जो तलवे होते हैं, यदि आप इनकी मालिश रात के समय करते हैं तो भी आपके पूरे शरीर का ब्लड सर्कुलेशन सही बना रहता है। पर लेकिन आप किसी और तेल से ना कर कर एक विशेष प्रकार का तेल होता है जो ब्लड सर्कुलेशन के लिए बहुत ही रामबाण होता है, आप उसको अपने तलवे के नीचे रात में सोते समय मालिश करें। पाँच दस बीस मिनट जितने पर भी आपके पास समय हो, पर आप प्रतिदिन करें तो इससे आपको ब्लड सर्कुलेशन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा और आपको हार्ट की प्रॉब्लम कभी नहीं होगी। तिल का जो तेल होता है ये बहुत ही ज़्यादा विशेष होता है पैर के तलवों के लिए। यदि आप तिल के तेल से प्रतिदिन सर्दियों में अपने जो बीच के तलवों, जो जो पैर के तलवों का जो बीच का पार्ट्स होता है, वहाँ पर यदि आप तेल की धीरे धीरे मालिश करते हैं रात में सोने से पहले, तो यह आपके लिए बहुत ही फ़ायदेदार होगा। इस तरह की मालिश से आपके पूरे शरीर की जो नसें हैं, छोटी छोटी कोशिकाएं होती हैं जो छोटी छोटी, उनमें जो ब्लड जम जाता है उसके वजह से आपको बड़ी बीमारी का खतरा रहता है। तो जब आप इस तरीके के उपाय करेंगे तो आपके पास कोई भी कभी आगे जाके दिक्कत नहीं होगी। तो प्लीज़ यदि चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें।